Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं basketball की रूल्स, मेजरमेंट्स, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, कप एंड ट्रॉफी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs का सीरीज बना रही हूँ, जिसमें से यह पार्ट टू है। ये चार पांच पार्ट में होगा, तीस तीस क्वेश्चंस का सीरीज। एंड दोस्तों, इससे पहले मैं एथलेटिक्स रिलेटेड पाँच छः वीडियो में सभी क्वेश्चंस को बता दी हूँ। एंड इसके अलावा hockey एंड badminton आदि से रिलेटेड क्वेश्चंस, तो basketball से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं आज की वीडियो में सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, सभी को आप ध्यान से देखिएगा। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन के हैं और चैप्टर वाइज MCQs का प्रैक्टिस भी कराया गया है। आप चैनल पे जाकर के प्लेलिस्ट में जाकर के सभी वीडियोज को देख सकते हैं, तब आपको विश्वास हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि basketball के सेंटर सर्कल का व्यास कितना होता है। जैसा कि दोस्तों इस क्वेश्चन को मैं पिछले वीडियो में करा दी हूँ, बट वहां पे आंसर में यहाँ पे ये गलत बताई बताई हूँ कि मैं अर्ध व्यास समझ के उसका आंसर दे दी हूँ। तो यहाँ पे पूछा है व्यास, इसलिए मैं दोबारा से इस क्वेश्चन को करा रही हूँ। तो basketball के सेंटर सर्कल का व्यास कितना होता है? तो तीन दशमलव छह जीरो मीटर होता है। कितना होता है? तीन दशमलव छह जीरो मीटर। अगर अर्ध व्यास पूछेगा दोस्तों तब एक दशमलव आठ जीरो मीटर होगा। ये कंफ्यूजन आप हटा लीजिएगा, ठीक है। व्यास पूछेगा सर्कल का तीन दशमलव छह जीरो मीटर, अर्ध व्यास पूछेगा तो एक दशमलव आठ जीरो मीटर, ये ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे आप क्या, क्या पूछा है? व्यास, तो तीन दशमलव छह जीरो मीटर। तो जो पिछला वीडियो यानी पार्ट वन देखा है वो अपना कंफ्यूजन दूर कर ले। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैकबोर्ड पर लगे रिंग का व्यास कितना होता है। तो जो बैकबोर्ड पर रिंग लगा हुआ होता है जिसमें बास्केट लगी होती है, तो वो जो रिंग होता है उसका व्यास कितना होता है? तो 45 सेंटीमीटर। कितना होता है? 45 सेंटीमीटर होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है बैकबोर्ड पर लगे रिंग, रिंग में हुकों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? तो उसमें जो हुक लगे हुए हैं वो 12 होती हैं। नेक्स्ट है basketball गेम में फाउल कितने प्रकार की होती हैं? तो दोस्तों basketball में तीन प्रकार के फाउल होते हैं। कौन कौन से आपको नाम भी पूछेगा तो आपको ये भी याद रखना जरूरी है। तो इसमें व्यक्तिगत फाउल, तकनीकी फाउल एंड प्लेयर फाउल, यानी तीन फाउल होते हैं। और पांच फाउल होने पर प्लेयर बाहर हो जाता है, उसके स्थान पर तीस सेकंड के अंदर जो अतिरिक्त सात खिलाड़ी हैं उनमें से किसी एक को अंदर आना पड़ता है।
ठीक है, नेक्स्ट है बैकबोर्ड में जिस रोड रॉड से जुड़ा रहता है बैकबोर्ड, उसकी लंबाई कितनी होती है, रिंग के मध्य कितनी उसकी दूरी होती है, तो कितनी होती है दोस्तों? तो 0.15 मीटर। नेक्स्ट है वो बैक बोर्ड की मोटाई कितनी होती है, तो जो बैक बोर्ड होता है जैसा कि चित्र में दिख रहा है उसकी मोटाई तीन सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है basketball के प्लेयर की जर्सी पर नंबर कितने से कितने के मध्य होते हैं दोस्तों, तो चार से पंद्रह तक होते हैं। एक भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है चौबीस सेकेंड रूल किस खेल से संबंधित होता है, तो दोस्तों चौबीस सेकेंड रूल जो है basketball से संबंधित है। जैसे कि basketball से संबंधित कई सारे रूल्स हैं, जैसे कि तीन सेकेंड, आठ सेकेंड, चौबीस सेकेंड, चौदह सेकेंड। इन सभी रूल्स को मैं थोड़ा एक मिनट में डिटेल में आपको बताना चाहूंगी। जो तीन सेकेंड का रूल है दोस्तों, इसमें क्या होता है कि एक खिलाड़ी विपरीत टीम के प्रतिबंधित क्षेत्र जो रेस्ट्रिक्टेड एरिया है उसमें तीन सेकेंड से अधिक बॉल को नहीं रख सकता। और आठ सेकेंड का रूल क्या है दोस्तों कि जिस खिलाड़ी के हाथ में अपने कोर्ट में बॉल हो उसको वह उसकी दूसरी टीम को, ठीक है, उसकी या उसकी टीम को आठ सेकेंड के अंदर विपरीत टीम के कोर्ट में बॉल को प्रवेश कराना पड़ता है। और चौबीस सेकेंड का रूल क्या है कि जिस टीम के नियंत्रण में बॉल होती है उसे चौबीस सेकेंड के अंदर विपरीत टीम पर बास्केट के लिए अंक लेने का प्रयास करना पड़ता है। एंड दोस्तों यही भी चौदह सेकेंड का रूल क्या होता है कि जिस टीम के नियंत्रण में बॉल हो उसे चौबीस सेकेंड के अंदर विपरीत टीम के कोर्ट में बॉल के बास्केट के लिए अंक लेना पड़ता है, ठीक है, और जो कि बास्केट के लिए अंक लेने का प्रयास करता है, यदि गेंद रिंग या बैक बोर्ड से लगकर वापस नीचे आती है तो उसको चौदह सेकंड का एक्स्ट्रा समय मिलता है, ठीक है। एंड एक पांच सेकंड का नियम भी होता है, जो थ्रो इन या फ्री थ्रो लेने के दौरान अंपायर की सीटी बजने के बाद पांच सेकंड में थ्रो इन या फ्री थ्रो के लिए गेंद छोड़नी पड़ती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट, रिंग पर लगे नेट की लंबाई कितनी होती है? तो रिंग पर नेट लगी होती है उसकी लंबाई होती है चालीस सेंटीमीटर। कितनी होती है? चालीस सेंटीमीटर। ये आपको ये ध्यान में रखना है। रिंग का व्यास पूछेगा तो पैंतालीस सेंटीमीटर और रिंग पर लगे नेट की लंबाई पूछेगा तो चालीस सेंटीमीटर। नेक्स्ट है दोस्तों, बैक बोर्ड किस खेल से संबंधित है? तो बैक बोर्ड जो है वो basketball से संबंधित है। और जिस बैक बोर्ड basketball के जो बैक बोर्ड होता है उसकी लंबाई कितनी होती है दोस्तों?
पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ उसकी लंबाई। तो बैक बोर्ड की लंबाई जो होती है वह होती है आपकी एक दशमलव आठ ज़ीरो मीटर एंड चौड़ाई एक दशमलव ज़ीरो पाँच मीटर और मोटाई तीन सेंटीमीटर होती है। और उसी पर एक छोटा सा दूसरा आयत भी होता है जिसपे रिंग और बास्केट लगी होती है। तो जो छोटे आयत होती है उसकी लंबाई जो है ज़ीरो दशमलव पाँच नौ मीटर एंड चौड़ाई जो पैंतालीस सेंटीमीटर होता है। तो बैक बोर्ड किससे जुड़ा हुआ है? Basketball से। नेक्स्ट है, किस ओलंपिक में basketball महिला को शामिल किया गया? तो basketball महिला को उन्नीस सौ छिहत्तर मॉन्ट्रियल कनाडा में शामिल किया गया और basketball पुरुष को 1936 बर्लिन जर्मनी में शामिल किया गया। एंड basketball को एशियाई खेलों में पुरुष को उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में शामिल किया गया। एंड महिलाओं को एशियाई खेलों में उन्नीस सौ चौहत्तर तेहरान ईरान में शामिल किया गया। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एफ़ आई बी ए यानी कि फीबा का फुल फॉर्म क्या है? तो फीबा का फुल फॉर्म है फेडरेशन इंटरनेशनल डी basketball, जिसकी यानी कि विश्व basketball संघ, इसकी स्थापना 1932 अमेरिका में हुआ था, इसका हेडक्वार्टर मीस स्विट्जरलैंड है। नेक्स्ट है basketball के खिलाड़ियों को किस तक तकनीकी नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों basketball के खिलाड़ी को तकनीकी नाम है केजर्स, जैसे कि badminton के खिलाड़ी को हम शटलर्स कहते हैं। बास्केट नेक्स्ट है basketball की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का क्या नाम है? तो basketball की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का नाम विलियम टॉड मेमोरियल ट्रॉफी है, ये बहुत बार पूछा भी जाता है। नेक्स्ट basketball की राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिता का क्या नाम है? तो प्रिंस वसाला झा ट्रॉफी। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से किसका basketball से संबंध है? ऑप्शन है punch, back court, direct kick, googly. जैसे कि दोस्तों पंच जो है वो आपका बॉक्सिंग यानी कि मुक्केबाजी से रिलेटेड है, डायरेक्ट किक शब्द आ गया ये फुटबॉल से रिलेटेड है, गुगली जो है क्रिकेट से रिलेटेड है। अब आ जाता है बैक कोर्ट यानी बैक बोर्ड, तो ये बैक बोर्ड शब्द जो होता है आपका यह आता है basketball से संबंध। नेक्स्ट है इनमें से किसका basketball से संबंध है? मार्शल क्यूबा से है, हर्षल गिब्स दक्षिण अफ्रीका के, सचिन तेंदुलकर एंड माइकल जॉनसन। जैसा कि आप सबको पता है माइकल जॉनसन का नाम मशहूर है basketball में, तो कौन संबंध है basketball से रिलेटेड, कौन है? Michael Johnson. नेक्स्ट दोस्तों रोलिंग सब्स्टिट्यूशन किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है basketball, hockey, cricket, A and B दोनों। तो दोस्तों जो रोलिंग सब्स्टिट्यूशन है basketball एंड hockey दोनों से रिलेटेड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, basketball का उद्गम किस देश में हुआ है? तो अमेरिका में हुआ है। और किसने किया है? तो अमेरिका के स्प्रिंग फ़ील्ड कॉलेज में अठारह सौ इक्यानवे में डॉक्टर जेम्स ने स्मिथ ने किया। नेक्स्ट है, basketball की खोज का मुख्य कारण क्या था दोस्तों? तो इसका मुख्य कारण था ठंड के दिनों में इंडोर एक्टिविटी प्रदान करना। नेक्स्ट है, basketball खेल के दौरान किस प्रकार के चोटों की रोकथाम की जाती है? तो इसमें कंडीशनिंग प्रोग्राम के द्वारा। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि basketball खेल के द्वारा किस प्रकार चोटों की रोकथाम की जाती है, किस प्रकार से की जाती है? तो कंडीशनिंग प्रोग्राम के द्वारा। नेक्स्ट है, basketball खेल के दौरान कौन सा शॉट सबसे आसान होता है? तो इसमें आपका कौन सा शॉट सबसे आसान होता है? तो फ्री थ्रो। नेक्स्ट है, फ्री थ्रो करने के पहले एक खिलाड़ी को क्या करना चाहिए? तो उसको तनाव रहित होकर शॉट पर ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट है, सुरक्षात्मक खिलाड़ी न होने पर सबसे आसान शॉट कौन सा होता है दोस्तों? तो ले अप शॉट होता है। सुरक्षात्मक खिलाड़ी नहीं होने पर सबसे आसान शॉट होता है ले अप शॉट। नेक्स्ट है, basketball में प्रतिबंधित क्षेत्र किस आकार का होता है? जैसा कि प्रतिबंधित क्षेत्र जो होता है वह होता है आयताकार आकार का। किस आकार का? आयताकार आकार का। नेक्स्ट है, रिंग का मध्य भाग बैक बोर्ड से कितना आगे होता है?
तो रिंग का मध्य भाग बैक बोर्ड से 0.375 मीटर होता है।
नेक्स्ट है, free throw line end line से कितनी दूरी पर होती है? तो जो फ्री थ्रो लाइन होती है वो इंड लाइन से पाँच दशमलव आठ ज़ीरो मीटर की दूरी पर होती है। नेक्स्ट है, फ्री थ्रो लाइन की लंबाई कितनी होती है? तो जो फ्री थ्रो लाइन की लंबाई होती है तीन दशमलव छह ज़ीरो मीटर होती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, जो भी गलती होगा उसको भी बताया कीजिए दोस्तों। एकदम निर्भीक रूप से मैं उसका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगी, जो भी गलती होगा उसको सुधारने की कोशिश करूंगी। और दोस्तों बेहतरीन तैयारी के लिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस से बने रहिए। यहाँ पे आपको एकदम निस्वार्थ पूर्वक हर एक वीडियो बनाया जाता है आपके भलाई के लिए दोस्तों। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी किया कीजिए दोस्तों। यदि आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।